Hello my lovely soul family, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल में। एक नई रीडिंग के साथ हम लेके आ गए हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और प्यारी सी रीडिंग जो आपके लिए होने वाली है। आज की रीडिंग में हम जानेंगे कि आपके जो पार्टनर है उनकी क्या फीलिंग्स हैं, इस समय वो क्या सोच रहे हैं और क्या उन्होंने आज आपको याद किया, क्योंकि आप भी दिन भर उनके बारे में सोच सोच के परेशान हो रहे हैं, उनको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। आइए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। अपने पार्टनर का नाम लेते रहिए। सबसे पहले क्या चल रहा है उनकी लाइफ में वो जानेंगे। सबसे पहले हमारे पास कार्ड आ गया है the moon. उसके बाद हमारे पास कार्ड आ गया है टावर। हमारे पास कार्ड आ गया है जस्टिस। अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो मैं देख रही हूँ कि आप दोनों के बीच में ये जो सेपरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा है और ये जो सेपरेशन हुआ वो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए दुखदायक था, पेनफुल रहा है। जब ये सेपरेशन होने वाला था कहीं ना कहीं आपको पहले से ही इस चीज़ का आभास हो गया था, क्योंकि आपकी लाइफ में कुछ भी सही नहीं चल रहा था, ना ठीक से बात हो रही थी। इनफैक्ट हो सकता है कि इस बात का जो असर है वो आपके करियर पे भी पड़ा हो, घर पर भी पड़ा हो। आपसे लोग पूछने लग गए कि क्यों तुम किसी से बात नहीं करते, क्यों तुम बिल्कुल सूने सूने से रहते हो, किसी से कोई लेना देना नहीं है, अब तो हंसना ही भूल गए हो। कुछ इस तरीके की सिचुएशन मुझे नज़र आ रही है। ये आपकी सिचुएशन मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ। The tower moment आया है, इसका मतलब ये है कि इस ब्रेकअप ने दोनों की लाइफ में बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डाला है। दोनों के दोनों इस ब्रेकअप से बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुए हैं। The moon का कार्ड यहाँ पे आया है। अक्सर आप में से दोनों में से कोई एक ऐसा है जिनको मून बहुत ज़्यादा पसंद है। आपको मून गेजिंग करना पसंद है या मून चार्ज्ड वाटर जो है वो ज़्यादा पीना पसंद है। ऐसी ही कुछ मैं चीज़ें देख रही हूँ और हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग अपने पार्टनर से ना अक्सर रात को बात किया करते हों। जी हाँ, लंबी लंबी बातें, हो सकता है कि ओवरनाइट आप बात करते हों, लेकिन जब आप दोनों का सेपरेशन हुआ तो आपके लिए रातें बिताना बहुत ज़्यादा पेनफुल हो गई थी, बहुत आपको तकलीफ़ होती थी। देखिए, जैसे कि आप हमेशा किसी से रात रात को बात कर रहे हैं और अचानक से इतने टाइम तक आपकी आदत बन गई और सडनली बात होनी बंद हो जाए तो कितना ज़्यादा दुखदायक होता है। किसी भी चीज़ की अगर आदत लग जाती है और वो एकदम से बंद हो जाए तो कैसे ही रह पाएगा इंसान। यहाँ पे है कार्ड जस्टिस का। इस सिचुएशन में ऐसा कुछ तो है जो अधूरा रह गया है, चीज़ें कंप्लीट नहीं हुई है। मुझे ऐसा लगता है आप में से बहुत सारे लोग किसी आंसर का या किसी कॉल का या मैसेज का वेट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहाँ पे कुछ भी चीज़ ना प्रॉपर तरीके से ख़त्म नहीं हुई है। मतलब जब आपका रिश्ता स्टार्ट हुआ, ऐसा नहीं कि उन्होंने कोई बहुत ज़्यादा सड़क पे कोई नील डाउन होके घुटनों पर आकर आपको प्रपोज़ किया या फिर आपका रिश्ता ऐसे ही दोस्ती से स्टार्ट हुआ और वो ऐसे ही चल पड़ा, मुझे ऐसा लगता है। और चलते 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 आप दोनों की दोस्ती कब प्यार में बदल गई ये चीज़ पता ही नहीं चली, लेकिन दोनों को आभास था कि हाँ अब ये कुछ और है, दोस्ती से ज़्यादा है। ठीक उसी तरीके से जब आपका रिश्ता ख़त्म हो रहा था तो धीरे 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 ख़त्म हो रहा था। ऐसा नहीं लग रहा था कि आप दोनों के बीच में कोई बैठ के बातचीत हुई है कि हाँ जी ये समस्या है मेरी लाइफ में, या फिर उन्होंने आपसे कोई प्रॉब्लम डिस्कस की, कुछ नहीं। एकदम से बस सडनली कांटेक्ट जो है वो तोड़ दिया, नो कांटेक्ट में आ गए। आइए देखते हैं क्या चल रहा है सिचुएशन में, आगे क्या आने वाला है, क्या आपके पर्सन आपको मिस कर रहे हैं। यहाँ पे कार्ड आ गया है मून का कार्ड, फिर से आ गया है द मून का कार्ड। ये देखिए ध्यान से, द मून, ठीक है, अपने पार्टनर का नाम लेते रहिए। द मून का कार्ड आ गया है। आप में से बहुत सारे लोग मुझे कार्ड्स के बारे में पूछ रहे थे, तो मैं बता दूं डियर, कार्ड्स की इन्फॉर्मेशन हमेशा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कौन से कार्ड्स मैं यूज़ करती हूँ, कौन कौन से मैं रीडिंग में इस्तेमाल करना पसंद करती हूँ, मेरे फेवरेट कौन से हैं, ये सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आ गए हैं क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, यहाँ पे आ गए हैं नाइन ऑफ वॉन्ड्स, यहाँ पे है मून का कार्ड और द फूल का कार्ड। आपके पार्टनर की एनर्जी अगर मैं देखूं तो मैं देख रही हूँ आपके पार्टनर ना अभी किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच, गहरी सोच में पड़े हुए हैं। और वो क्या कर रहे हैं ना, आपके पार्टनर की लाइफ में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो चाहते थे आपके साथ करना। मतलब आपने प्लान बनाए होंगे कि हमें घूमना है, हमें फिरना है, हमें जाना है, लेकिन आपके पार्टनर की लाइफ में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो उनको हमेशा रोकती रहती है, उनका बुरा होने से रोकती रहती है, और वो थे आप। आप एक ऐसे इंसान थे उनकी लाइफ में जो हमेशा उनका ध्यान रखा करते थे, हमेशा इस बात की आपको भनक होनी चाहिए थी कि वो कहाँ जा रहे हैं, किससे मिल रहे हैं। क्योंकि देखिए आपके जो पर्सन मैं देख रही हूँ ना, ये थोड़े से बेफिक्र टाइप के इंसान हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। मजाक मस्ती में आके कभी-कभी ये ऐसे भी स्टेप्स ले लेते हैं जो उनको नहीं करने चाहिए। ये है फूल की एनर्जी। तो आपके पर्सन अभी हाल फिलहाल में चाह रहे हैं कि लाइफ को ना प्रेजेंट में रह के इंजॉय किया जाए, क्योंकि इनकी लाइफ में ऑलरेडी दुखों का पहाड़ जो है वो उमड़ा हुआ है। हमेशा ये किसी ना किसी चीज़ को लेके सैड रहते हैं। इनफैक्ट एक पल की हंसी है तो दूसरे ही पल उनको पता चलता है कि क्या पता उनकी फैमिली में कोई बीमार पड़ गया है, कभी कहीं से कोई खबर आ गई है। हो सकता है आपके जो पार्टनर है वो शायद मेडिकल प्रोफेशन में हो सकते हैं, जिस वजह से क्या होता है कि इनको हमेशा कोई इमरजेंसी कॉल आ जाती है या कभी भी रात को बुलाया जा सकता है, नाइट ड्यूटीज़ होती है, जिसके कारण वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल मुझे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन एक चीज़ और है यहाँ पे ना, वो आपको मिस बहुत करते हैं। हमारा सवाल ही यही था कि क्या वो आपको मिस करते हैं। यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स आया है, जिसका मतलब ये है कि जब भी उनको समय मिलता है, जब भी वो खाली बैठे रहते हैं या जब भी वो उस किसी सोच में डूबे हुए होते हैं ना, उनको आपकी याद ज़रूर आती है। यहाँ पे है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। आपके पर्सन आपको एक ऐसे इंसान के रूप में जानते हैं जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, जिनकी आंखें उनको बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है, जिनकी पूरी बॉडी ही ऐसा लगता है किसी क्रिस्टल की बनी हुई हो। जी हाँ, आप बॉय भी हो सकते हैं, आप गर्ल भी हो सकते हैं, वो मैटर नहीं करता। लेकिन आपके पार्टनर ना आपको ना अपनी विश फुलफिलमेंट की तरह देखते हैं, बिल्कुल देखते हैं। इनफैक्ट ये जो क्राउन लगा हुआ है वो हमेशा ये कोशिश करते हैं कि वो क्राउन आपके सिर पे रहे, लेकिन क्या करें, समय ही ऐसा था कि उसने इतनी गलतियाँ करा दी आपके पर्सन से कि आपके पर्सन समझ ही नहीं पा रहे कि मैं अपनी गलतियों को कैसे सुधारूं। प्यार वो आज भी आपसे करते हैं, पास वो आपके आना चाहते हैं। इनफैक्ट आपके पर्सन जो है, मैं देख रही हूँ हमेशा ये सोचते रहते हैं कि आपसे करीबी कैसे बढ़ानी है, और उनको हमेशा डर लगा रहता है। देखिए कार्ड आ गया है कन्फ्यूजन, आगे की ओर आना चाहते हैं लेकिन जान नहीं पाते क्या करना चाहिए, क्या करने से मैं आगे की ओर आऊँ और अपने पर्सन से बात करूँ और अपोलोजाइज़ करूँ। क्योंकि मैंने बोला इस समय आपके पर्सन बहुत सारी चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। फैमिली हो सकती है, जॉब हो सकती है, स्टडीज़ हो सकती है। ऐसा लग रहा है कि जॉब के साथ साथ किसी एंट्रेंस के लिए या किसी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं ताकि कोई गवर्नमेंट जॉब में जा सके। अभी तो फ़िलहाल आपके पार्टनर मुझे प्राइवेट सेक्टर में दिख रहे हैं। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, हाँ क्वीन ऑफ वॉन्ड्स के बारे में हम बता रहे थे और यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स आया, जिसका मतलब ये है कि आपके पर्सन की लाइफ में जो उनका वर्क एनवायरनमेंट है ना, उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दे रहा है। और जब स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा याद करते हैं, क्योंकि कभी ना कभी उनके पास एक ऐसा इंसान हुआ करता था जिनसे वो सारी तरीके की बातें करते थे और उनके दिल में, मन में बहुत ज़्यादा वो हल्के हो जाते थे। लेकिन अब वो सारी चीज़ें इतने ज़्यादा अंदर रह रह के रह रह के बढ़ती जा रही है, ऐसा लगता है कोई सैलाब सा आ जाएगा, फट जाएगा दिमाग। क्योंकि देखिए, ये देखिए कितने ज़्यादा ये दुखी महसूस कर रहे हैं, इनको रिलीज़ करने की ज़रूरत है, लेकिन रिलीज़ नहीं कर पा रहे क्योंकि प्रॉब्लम शेयर करने के लिए, बताने के लिए और सुनने वाला इनके पास कोई भी नहीं नज़र आ रहा। तो आपको डेफिनेटली ये बहुत ज़्यादा याद करें इस समय। ये देखिए आपका नाम लाते ही कार्ड आ गया सोलमेट। ये पर्सन समझते हैं कि आप उनके सोलमेट हैं, आप उनके बेटर हाफ हैं। वो आपसे बात तो नहीं करते लेकिन वो मन ही मन जानते हैं। देखिए हर पार्टनर को पता होता है कि मेरे पार्टनर कैसे हैं, मेरे पार्टनर मुझे क्या दे सकते हैं, मेरे पार्टनर की लाइफ में मेरी क्या अहमियत है। एक तो देखिए इतने ज़्यादा कन्फ्यूजन में घिरे हुए हैं कि आपके पास कैसे आएँ, किस मुंह से आएँ, क्योंकि जो उन्होंने चीज़ें हरकतें की हैं वो माफ़ी लायक तो बिल्कुल भी नहीं है। एक तो आपके पर्सन खुद ही अपनी लाइफ से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, अकेले ही बेचारे, हो सकता है इकलौते हों अपनी फैमिली में, तो अपने फाइनेंसेस को, रूठे हुए रिश्तेदारों को टाइम मैनेज करने की कोशिश करते हैं, अपनी हेल्थ पे ध्यान देते हैं।
मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है इनकी नींद भी पूरी नहीं होती क्योंकि इनकी जॉब बहुत ज़्यादा हेक्टिक है। रिलीज़ रिलीज़ करना चाहते हैं लेकिन पास में आप नहीं हैं और आप हैं उनके सोलमेट। देखिए थर्ड आई चक्रा, इनके हार्ट चक्रा में, रूट चक्रा में, सेक्रल चक्रा में, सोलर प्लेक्सस ले लीजिए या जितने भी चक्रास हैं, जितने भी अलाइंड हैं, अभी वो सारे बिल्कुल भी अलाइंड नहीं दिख रहे हैं क्योंकि वो हमेशा आपके बारे में सोचते हैं। अगर मैं चक्रास की बात करूँ तो हर चक्रा में मुझे आपकी छवि नज़र आ रही है क्योंकि ये पर्सन जो है ना, इनके दिलो दिमाग में हमेशा आज भी आप छाए रहते हैं। बात बहुत लोगों से होती है लेकिन जो होता है ना कि दिल में एक जगह जो है किसी के लिए होती है और वो कोई नहीं ले सकता, यही हाल आपके पर्सन का है मुझे दिख रहा है। बिल्कुल ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आपके अलावा वो जगह किसी को देना ही नहीं चाहते हैं। आइए कुछ और मैसेजेस देख लेते हैं, आपके लिए क्या मैसेजेस हैं यूनिवर्स से। You are a star, step into the spotlight where you belong. ये स्पेशल मैसेज आपके लिए कहाँ से आया? ये एंजल्स की तरफ से आपके लिए स्पेशल मैसेज है जो कहता है कि आप अपने आप में एक सितारा हैं, आप शाइन करिए, आप स्पॉटलाइट में आइए, आप अपने आप को किसी से भी कम मत समझिए। बस आपको करना ये है कि जो चीज़ आपको रोकती है उसे रिलीज़ करिए। एक बार उसे रिलीज़ करेंगे तो देखेंगे यूनिवर्स में आपके लिए ब्लेसिंग्स ही ब्लेसिंग्स है। आई होप आपकी आज की रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई होगी। क्या क्या रेजोनेट हुई है मुझे कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर दे के जाइएगा। वीडियो को लाइक करके अपना प्यार दिखा के जाइएगा। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए God bless you and love you all.